राजधानी दिल्ली के बुरारी इलाके के इबराहिमपूर में गौ रक्षा दल की दिल्ली टीम ने गौ तस्क्री करने वाले कुछ लोगों को रंगे हाथों पकड़ा। गोदाम के अंदर तीन गाये जिंदा बच्चाए गई और उनके बच्चरे भी हुए बरामद। गव रक्षको का आरोप है बुरी तरीके से मुह बांद कर गाये को काटने की की जा रही थी तैयारी शुक्रवार शाम के वक्त यहां ये गाये पकड़ी गई इस बाबत पुलिस को सूचना दी गई पुलिस सभी गायों को टेम्पो में चड़ा कर ले गई है गोदाम मालिक क भी इस तरह के कारोबार में शामिल होने की आशन का जताय जा रही है और गौर रक्षको की भी मांग है कि गोदाम के मालिक पर भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए गोदाम के अंदर बड़ी मात्रा में खून और पैकिंग मेटिरियल भी हुआ बरामद हुआ है फिलहाल मामले की जाच जारी है बुरारी थाना पुलिस पूरे मामले की जाच में जुटी इबराहिम पोर बिंदल वॉटिका के पास मुख्य सड़क पर बना था गोदाम है प्रशासं से कहीं पर नलका लगता है कहीं पर कोई मकान बंता है बीट वालो को इनफॉर्मेशन लग जातें लेकिन यह आपके अंदर में गाये कट रहे हैं कुछा को पता नहीं लगता ऐसा कैसे हो सकता हम बस यह जानना चाहते हैं इसको घुली अलगी में रोड़ बेस सब्सक्राइब करते हैं इनको गाएं का पता नहीं चला गाएं एक सनात्रियों की मूल जड़ है उसके बारे में मतलब ले रहे हैं कि उसके अंदर में कोई एक्शन नहीं कोई कुछ नहीं तो वही बस हम कहना चाहेंगे कि थोड़ा सा प्रसासन को सकता ही दिखानी चीए वह सब्सक्राइब को पकड़ा गया है जो कि हमारे भाई ने और दो चार और भाई थे उन्होंने मिलके परसासन को बुला के तब पकड़ा गया है तो यह बावना ने जी मौमड़न है ता इससे पहले बीच में बलस्वामे दो तीन वार आसी कटी है वहां पर पी कोई लीगल एक्शन नहीं हो जगह जगह दिली के अंदर में हर दूसरे तीसरे दिन गोदाम लेके रोडों के ओपर में गाएं काटी जा रही है गाएं का फ